हेलो स्टूडेंट्स, ये LCM HCF का पार्ट टू है और इसमें हम लोग प्रीवियस ईयर के आगे के क्वेश्चन के साथ डील करते हैं। तो चलिए देखते हैं कुछ इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर इलेवन है ये। एलसीएम दिया हुआ है वैल्यू और HCF का भी वैल्यू दिया हुआ है और वन ऑफ द नंबर का भी वैल्यू हम लोग को मिल गया है। फाइंड आउट क्या करना है, द अदर नंबर, तो अनदर नंबर। इसमें भी सेम फॉर्मूला ही लग रहा है आज भी। कौन सा फॉर्मूला था? ये वाला फॉर्मूला था ना, LCM multiply is equal to one number multiply another number, ठीक है। तो क्या होगा, अनदर नंबर और एलसीएम मल्टीप्लाई HCF इधर आ जाएगा, डिवाइडेड बाय वन नंबर इधर हो जाएगा, हो गया। तो यहाँ पे thirty multiply five divided by one number जो हम लोग का टेन, तो ये तो सिंपली ये हो गया fifteen is our correct answer. तो देख रहे हो कितना इजी इजी जो है और क्वेश्चन आ रहा है, ये नाइन्टी नाइन में आया था। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की ओर। इसमें क्या दिया हुआ है, product of the two numbers दिया हुआ है ना, यानी कि A multiply B is equal to इतना दिया हुआ है, ठीक है। HCF का वैल्यू भी हम लोग को दिया गया वो है एट। तो फाइंड आउट क्या करना है, एलसीएम, ठीक है। तो सिंपल है, एलसीएम निकालने के लिए उतना नहीं, शॉर्ट ट्रिक अपना लेते हैं। इतना जो मल्टीप्लाई है प्रोडक्ट है हम लोग का नंबर का, उसको डिवाइड कर देते हैं HCF से, तो आराम से आ जाएगा। ये हो गया वन हंड्रेड सिक्सटी, तो one hundred sixty is our correct answer. Since ये टाइप वन है तो इसमें ज़्यादातर सिमिलर क्वेश्चन से हम लोगों को देखने के लिए मिल रहे हैं ना, लेकिन हार्ड हार्ड क्वेश्चन यानी कि टाइप फाइव, टाइप फोर इन सब में थोड़ा सा डिफिकल्ट डिफिकल्ट भी देखने को मिलेंगे। तो अभी चलिए इसको सॉल्व करते हैं। अ, तो इसमें क्या दिया हुआ है, HCF का वैल्यू दिया हुआ है जो कि एट है, एलसीएम का वैल्यू दिया हुआ है जो कि फोर्टी एट है, और वन ऑफ द नंबर दे दिया गया है जो कि हम लोग का ट्वेंटी फोर है। तो इसमें भी सेम अनदर नंबर पूछा जा रहा है। करेंगे कैसे, eight multiply forty eight divided by यही वही सेम फॉर्मूला जो है हम लोग का। थ्री से करते हैं इसको, ओ सॉरी एट से करते हैं इसको, तो आ, कितना होगा, आठ चौबीस, आठ चौबीस और आठ छः अड़तालीस, फिर थ्री से टू, तो इज इक्वल टू क्या होगा सिक्सटीन, ठीक है। तो हम लोग का option number four is correct. Question number fourteen को देखते हैं। ये देखिए टू थाउजेंड टेन में आया हुआ क्वेश्चन है ssc CGL का टीयर वन में। क्या दिया हुआ है इसमें भी, HCF का वैल्यू दिया हुआ है ट्वेल्व, एलसीएम का वैल्यू दे दिया है हम लोग का थ्री थ्री सिक्स और वन ऑफ द नंबर दे दिया है एट्टी फोर। तो फाइंड द अनदर नंबर, इसमें भी सेम ट्रिक लगेगा। LCM multiply HCF divided by one of the number, तो बारह से तो चौरासी, फिर सेवन से इसको फोर्टी एट टाइम्स, तो forty eight is our correct answer.
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, इसमें क्या है, product of the two number दे दिया गया है जो कि ये है, और HCF का वैल्यू भी दे दिया गया है सिक्स। तो फाइंड आउट क्या करना है, एलसीएम। तो कैसे करेंगे, सीधा सीधी जो प्रोडक्ट हम लोग का उसको HCF से डिवाइड कर देते हैं। करने से कितना आएगा हम लोग का, थर्टी सिक्स। यही हो गया हम लोग का correct answer. Question number sixteen, इसमें क्या दिया है, HCF का वैल्यू एटीन दे दिया है, एलसीएम का वैल्यू थ्री सेवेंटी एट दिया है, and one of the value जो है फिफ्टी फोर दे दिया है। तो इसमें भी अनदर नंबर को फाइंड आउट करना बहुत ही सिंपल है, बता ही दिए हम लोग। काटेंगे इसको थ्री से, फिर इधर हो गया अठासी या चौवन, और फिर थ्री से इसको कर देते हैं तो one twenty six. Option number one is our correct answer. Question number seventeen, इसमें क्या दिया हुआ है, product of the two number दे दिया गया है जो कि सिक्स थ्री डबल ज़ीरो है ना, और साथ ही साथ HCF भी दिया गया है वो है फिफ्टीन। तो फाइंड आउट क्या करना है, हाँ, number of the possible pairs find out करना है। तो वही सिंपल, जैसे हम लोग क्या करते हैं, इसको जो है HCF डिवाइड कर देंगे तो sixty three double zero divided by fifteen, ठीक है, दो बार फिफ्टीन। तब इसको करते हैं, इसको फिफ्टीन करते हैं तो कितना होगा, फोर हंड्रेड ट्वेंटी, पंद्रह चौक साठ, हाँ ठीक है फोर हंड्रेड, और यहाँ पे फिर ट्वेंटी एट, ठीक है। अब देखो जो ट्वेंटी एट आ गया है, इसको हम लोग को दो ठो, दो ठो क्या, जितना भी पेयर बन सके उस पेयर में तोड़ना है, ठीक है। तो सबसे पहला तो ये होगा, ये हो गया सच्चों का अट्ठाईस, फिर दूसरा क्या हो जाएगा इतना, ये भी हो सकता है। तो इसका मतलब यहाँ पर जो है दो ठो पेयर बन रहा है, ठीक है। तो two pair is our correct answer. यहाँ पर और एक पेयर हो सकता है, क्या, वन कॉमा ट्वेंटी एट हो सकता है, तुम लोग सोच ही रहे होंगे, लेकिन क्या हम लोग इसमें फिफ्टीन से मल्टी यानी कि HCF से मल्टीप्लाई करने के बाद जो प्रोडक्ट आ रहा है इतना आएगा, नहीं आएगा। तो इसलिए हम लोग ये जो पेयर है इसको हम लोग नहीं लेंगे। लेकिन इसमें अगर हम करते हैं, इसको एक बार मल्टीप्लाई करो HCF से, इसको भी करो HCF से, तो कितना आएगा वन ज़ीरो फाइव और यहाँ पे सिक्सटी। अगर हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आएगा, सिक्स थ्री डबल ज़ीरो आ जाएगा। तो यानी कि हम लोग का ये दोनों पेयर ही सही है। इसमें भी सेम प्रोसेस करेंगे तो इतना ही नंबर आएगा, लेकिन इस केस में नहीं आ रहा है, इसलिए हम लोग सिर्फ दो ही ठो पेयर को सिलेक्ट किए हैं, तीसरा पेयर नहीं होगा। यहाँ पे देखो प्रोडक्ट ऑफ द नंबर्स दिया था ना, लेकिन हम लोग जो ये दोनों जोड़ा निकाले हैं ना, ये रेशियो है, नंबर्स का रेशियो है। तो इसको अगर हमको नंबर बनाना है, सेवन कॉमा फोर जो है वो रेशियो है, इसको अगर हम नंबर बनाएंगे तो उसमें हमेशा HCF से मल्टीप्लाई करना, हमेशा HCF से मल्टीप्लाई करेंगे तो जो रेशियो होगा वो नंबर्स में चेंज हो जाएगा, यानी कि हम लोग का जो नंबर है वो इतना है और इसका प्रोडक्ट जो है इतना हो गया हम लोग का।
क्वेश्चन नंबर एटीन, इसमें भी HCF का वैल्यू दिया हुआ है, एलसीएम का वैल्यू दिया हुआ है, वन ऑफ द नंबर दिया हुआ है, तो अनदर नंबर इसमें भी फाइंड आउट करना है। तो वही बहुत ही सिंपल तरीका से, लेकिन देखो इतना इजी क्वेश्चन जो है S S C C H S L में आ गया है, तो इसलिए बोलते हैं ना प्रैक्टिस करने करते रहना चाहिए, उससे हम लोग को इफेक्ट पड़ता है। तो यहाँ पे हो गया, नीचे में वन ऑफ द नंबर फिफ्टीन से फाइव टाइम्स में गया ये, फिर यहाँ पर फोर्टी फाइव इक्वल्स टू क्या हो जाएगा फोर्टी फाइव। तो हम लोग का सही आंसर है option number four. Question number nineteen, इसमें एलसीएम का वैल्यू दिया गया है, HCF भी दे दिया है और वन ऑफ द नंबर दे दिया है, तो पूछ रहा है कि अदर नंबर क्या है, ठीक है। तो वही same process, twenty by fifty two multiply four, ten हो गया, टेन से अगर फोर को मल्टीप्लाई करते हैं तो फोर्टी, यानी कि option number one is our correct answer. Question number twenty जो कि हम लोग का लास्ट क्वेश्चन है, इसमें क्या दिया हुआ है, HCF का वैल्यू दिया गया है, एलसीएम का वैल्यू दे दिया हम लोगों को twelve ninety six and one of the number जो है वैल्यू दिया है उसका एट सिक्सटी फोर। तो फाइंड आउट क्या करना है, अनदर जो दूसरा नंबर है वो क्या है, तो सेम प्रोसेस है इसमें भी, है ना, twelve ninety six multiply ninety six divided by eight hundred sixty four. तो अब इसको करते हैं सॉल्व। सबसे पहले बारह आठ छियानवे और यहाँ पे है बारह से तो चौरासी और बारह दूनी चौबीस हो गया। अब हम लोग क्या करते हैं, सेवेंटी आठ चौंसठ आठ नौ बहत्तर, आठ चौंसठ आठ नौ बहत्तर, नाइन टाइम्स में वही है, फिर नाइन से इसको उड़ाएंगे कितना होगा वन हंड्रेड फोर्टी फोर, ठीक है। तो one hundred forty four is our correct answer. मैं जल्द ही H C F and L C M का पार्ट थ्री अपलोड करूंगी, तो उसके लिए मैं, और तरह तरह के videos को पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर देना।